नमस्कार मैं कपीश भल्ला और आप देख रहे हैं उद्यपूर खबर उद्यपूर शहर के स्रचपोल थाना शेत्रे में आने वाले डेलिगेट चोड़ाय पर एक डंपर ने फीगो कार को अपनी चपेट में ले लिया जिसकी वज़े से कार पूरी तरह से सतिग्रस्त हो गई आको वदा दे कि लाल बत्ती का चोड़ाय जब से स्टार्ट हुआ है तब से यहाँ पर हाथ से कुछ जाड़ा ही होने लगे है ऐसे ही सक्तिनगर की ओर से लाल लाइट आने की वज़े से जो मार्ग रोका जाता है उसकी वज़े से एक कार के अंदर दो यूत्या इस बात का इंतजार कर रहे ही कि हरी बत्ती स्टार्ट हो और सी वज़े से चालू रवन आ हो लेकिन उसके पहले ही यहां पर देखने वाला विश्य है कि कार के पीछे ही नगर निगम के अनुमंदित किया हुआ एक डंपर खड़ावा था जिसने जैसे ही लाइट बदली तो वह भी अपनी जगे से हिलने लगा और हिलने के साथ ही चलने का स्टार्ट जैसे ही किया तो इस वजह से कहीं न कहीं जो ट्राइवर है वो निमित इस्तिती में गाड़ियों को नहीं चलाते हैं इसी के देखने वाला विश्य है कि कुछ दिन पहले ही यह जो आर्टिस्ट हाउस से उसके बाहर भी एक डंपर ने कार को अपनी चपेट में ले लिया था आज भी इसी तरह का गटना करम देखने हम मिला जब लाल बत्ती थी इसकी वजह से सुरजपोल चुराय की इदर से जो कल्यान चेलर्स के यहां पे लाइने लग जाती है उसी की लाइन के अंदर सब से आगे फिगो कार को लेकर दो यूटिया खड़ी थी और जैसे ही हरी ब पर पुलिस तेनात थी उन्होंने दोनों ही वानों को रुकवाते वे साइड में कर लिया है बताया जा रहा है कि इसमें पूरी तरह से डंपर चाले की गलती है और इस तरह के हाथ से लगातार होते आते हैं लेकिन देखने वाला विशह है कि आखिरकार नगर निकम को यह च झाली है